ये कहानी लिंडा नाम की एक टीचर के उपर आधारित है जो ना चाहते हुए भी अपने एक इस्टुरेंट से प्यार कर बैठती है उसके बाद उन दोनों के बीच में वही होता है जो हमारी पिछली एक्स्प्लेनिशन में अभी तक होता आया है लेखिन प्रॉब्लम तो स्कार्टिंग सीन में हम लिंडा नाम की टीचर को देखते हैं लिंडा की जिंदगी कुछ खास नहीं है क्योंकि वह बस बच्चों को पढ़ाती है और कुछ छोटे मोटे काम करती है और इसके अलावा लिंडा कुछ भी नहीं करती लिंडा की आधे से जादा उमर निकल तभी एक जबान लड़का लिंडा के पास आता है लेकिन लिंडा बिना कुछ सोचे उस पर पेपर स्प्रे कर देती है क्योंकि उसकी सकल देखने के बाद लिंडा को लग रहा था कि ये सायद कोई समुंदरी लुटे रहा है तभी वो बंदा लिंडा को बताता है कि मैं माफी मांगती है और उसे लिफ्ट वे देती है उस लड़के का नाम जेसन था लिंडा जेसन से पूस्ती है कि तुम पहले एक बहुत अच्छे राइटर थे और अब तुम्हारा वो राइटिंग का काम कैसा चल रहा है जिस पर जेसन उसे बताता है कि मेरे डैट जबरदस् मेरे स्कूल में भी प्ले होने वाला है इसलिए तुम अपना प्ले कल मुझे स्कूल में आके दिखा देना जिस पर जेसन उसकी बात मान जाता है और अगले दिन क्लास की दोरान वो लिंडा के पास आता है जेसन लिंडा को अपना प्ले देता है और वहां से चला जाता है उ कार्ल को वो प्ले पढ़ने के पारद इतना ज़ादा पसंद आता है की वह ओर लिंड़ा को बताने के लिए उसके टॉयलेट में चला जाता है जिसके बाद वो दुनों मिलके principal office जाते हैं लेकिन principal उसे कहती कि ये play हम perform नहीं कर सकते क्योंकि इसकी ending में मावाफ का मर्टर और बच्चों को suicide करना सिखाया गया है और एक school की according ये ending ठीक नहीं होगी जिस पर कारल उसे बोलता है कि अगर आपको ending पसंद नहीं आरी तो हम ending को change कर देंगे और ये बाद principal भी मान जाती है वहां से बाहर आने के बाद लिंडा कारल से कहती है कि हम इस play में कुछ भी changes वगरा नहीं करेंगे play जैसा है वो ऐसा ही रहेगा लेकिन इसके बार में तुम भी principal मैम को कुछ भी मत बताना इसके बाद लिंडा और जैसन एक कैफे मे मिलते हैं जहां लिंडा जैसन से बोलती है कि तुम्हारा play principal मैम को इतना जादा पसंद आया है कि वो school में annual function में ये play perform करवाएगी लेकिन तभी जैसन लिंडा को ऐसा करने से मना कर देता है और वो लिंडा से कहता है कि मेरा लिखा हुआ play इतना भी जादा अच्छा नहीं है जिस पर लिंडा उससे समझाती है कि तुम्हारा लिखा हुआ play बहुँ जादा अच्छा है और ये लोगों को बहुँ जादा पसंद आएगा ये से उनके जैसन भी उसकी बात मान जाता है और ये सम मिलके play की तयारी करना सुरू कर देते हैं प्रैक्टिस के दोनर वहाँ प अपने साथ एक क्लासरूम में ले जाती है और वहाँ पहुचने के बाद लिंडा जैसन को पेट दर्थ की दवाई देती है लेकिन वो गोली खाते के साथ जैसन के अंदर का किंग कॉंग जाता है जिसके बाद वो छूडते ही लिंडा को किस करने लगता है ये देखने के ब पर कुछ भी हो लेकिन हम भी वर्ष को पता है कि उन दोनों को मज़ा बहुत आया था लिंडा को वहाँ पे ये रियलाइज हो रहा था कि एक तो वो उसका स्टूरेंट था और दूसरी बात वो उससे चोटा भी था जिसके बाद लिंडा जैसन के पाद जाती है और वो उसस करते हुए देख लेती है जिसके बाद लिंडा जैसन से बूलती है कि क्यों भे गिरगिट बदल लियाना तुने अपना रंग और लिंडा लीली को भी इस प्लेस से निकाल देती है जिसके बाद जैसन लिंडा के बाद जाके उससे बोलता है कि तुम क्या चाहती हो अगर मै तुम्हाई जात घबा घब ना करू तो किसी के साथ भी ना करू क्या जिस पर लिंडा उसे बोलती है कि मेरे बच्चे किलास इन सब चीजों के लिए नहीं है जिस पर जेसन उसे अपनी पुरानी बात याद दिलाता है और वो सुनकि लिंडा वहां से काफी नाराजों कि वहा जिस से नाराज होने के बाद लिंडा प्रिंसिपल के पास चली जाती है और वो प्रिंसिपल से बूलती है कि लिली मेरे बारे में जूटा अववा फैला रही है ये सुनकि प्रिंसिपल को भी काफी गुसा आता है और वो लिंडा को अपने साथ लेकि लिली के पास जाता है जहाँ प्रिंसिपल लिली से पूछता है कि तुम लिंडा के बारे में जूटी अवाग स्कूल में क्यों फैला रही हो जिसपे लिंडा प्रिंसिपल से बूलती है कि मैंने लिली और जेसन को एक साथ गबागब करते हुए देखा था और साइद लिली मेरे से इस बात का बदला लेना चाहती है जिसपे लिली बोलती है कि मैंने कुछ भी नहीं किया बलकि लिंडा मैम का खुछ जेसन के साथ अफैर है लिली खुद को सही सावित करने के लिए प्रिंसिपल को वही वाली वीडियो किलिप दिखाती है जो उस हरामी वच्चे ने रिकॉर्ड कर लिया था ये देखनी के बाद प्रिंसिपल को काफी गुस्सा आता है और वो लिंडा को स्कूल से निकाल देता है घर जाते वक्त लिंडा गुस्से में एक छोटी से पोल को रोड में ठोक देती है जिसके वज़े से उसका एक्सेडेंट हो जाता है और उसे हॉस्पिटल में भरती करवाना पड़ता है जहां लिंडा भरती होती है वहाँ के डॉक्टर जेसन के डैड होते हैं जिसे देखके लिंडा काफी रोने लगती है और लिंडा जेसन के डैड को अपने और जेसन के अफेर के बारे में बता कि वहाँ से चली जाती है और ये सुनने के बाद जेसन के डैड खरगोश डांस करने लगते हैं घर आने के बाद लिंडा के पास कारल का कॉल आता है और वो लिंडा से प्ले के बारे में पूछता है जिस पर लिंडा कारल को बोलती है कि मैं इस प्ले में शामिल नहीं हो सकती अगली दिन सुबा सुबा लिंडा की स्कूल की प्रिंसिपल लिंडा के घर आती है और वो लिंडा को बताती कि कारल को हार्ट अटेक आया है और वो लिंडा से ये भी कहती कि शो की 18,000 डॉलर्स की टिकट भी बिक चुकी है और अब अगर प्ले नहीं हुआ तो हम लोग बरबाद हो जाएंगे जिस पर लिंडा उससे एंडिंग के बारे में पूछती है जिस पर प्रिंसिपल उसे कहती है कि एंडिंग चेंज करने का काम तुम्हारे उपर डिपेंड करता है तब लिंडा के पास कोई चारा नहीं था और वो प्रिंसिपल की बात मान लेती है तब ही यहाँ से सीन सिफ्ट होता है और हम उस दिन को देखते हैं जिस दिन प्ले प्रफॉर्म होने वाला था उसके बाद वहाँ पे प्ले सुरू होता है और एक परफेक्ट एंडिंग के साथ वो प्ले खत्मी भी हो जाता है जिसके बाद सब लोग उस play की बहुत जादा तारीफे करते हैं तब Jason को एहसाद होता है कि actual में उसकी ending सही नहीं थी उसके बाद अगले दिन हम Linda को एक bookie store पे देखते हैं जहां Jason के dad पहुँचके Linda को line मानने लगते हैं और वो उससे date पे चलने के लिए पूचते हैं पर Linda भी उसे हां कर देती है उसके बाद आके क्या होगा इसके लिए आप खुझ समद्दार हो और ये movie यहां खत्म हो जाती है तो guys इस movie में दिमाग की दही और दही का दिमाग बन चुका है अगर आपको ये explanation पसंद आती है तो make sure आप मेरे चैनल को subscribe करकरी मुझे support करें description पार्ट में आपको मेरे एक और चैनल का link मिल जाएगा तो उसे subscribe करकरी उसे भी support करें और guys इस movie की I'm DVD रेटिंग है 5.8 starts out of 10 और इससे google user ने 74% like किया है तो guys नई explanation जल्दी आगी तब तक के लिए stay safe stay healthy झाल